हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? स्वागत है आप सभी का COMIC WORLD चैनल पर। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं परंपरा कॉमिक्स में खूनी ओवरकोट। खूनी ओवरकोट। आह, बहुत प्यास लगी है मुझे। आओ, मेरे पास आओ। सैकड़ों लोगों का खून पीकर भी मेरी प्यास नहीं बुझेगी। मैं ना कोई इंसान हूँ, ना कोई जंगली जानवर। मैं हूँ लोगों के खून का प्यासा, खूनी ओवरकोट। रात का गहरा अंधेरा, कोसों दूर तक फैला घना जंगल और उस जंगल के बीच एक कार तेजी से दौड़ी चली जा रही थी। तभी अचानक वह कार घरघरा कर रुक गई। ओह, इस बियाबान जंगल में कार क्यों रोक दी गौतम? शिल्पा, मैंने कार रोकी नहीं है, कार अपने आप रुकी है। शायद पिस्टन में कुछ गड़बड़ हुई है। ओह, ये तो बहुत बुरा हुआ। एक बार फिर स्टार्ट करके देखो, शायद कार स्टार्ट हो जाए। कई बार कोशिश कर चुका हूँ, अब तो नीचे उतर कर इंजन देखना ही पड़ेगा। सुनिए, मुझे डर लगता है। इस घने जंगल में तुम कार से नहीं उतरो, कोई जंगली जानवर। ओ शिल्पा, तुम कैसी बातें कर रही हो? कार की हेडलाइट जल रही है, कोई जंगली जानवर पास भी नहीं भटकेगा। कार से नीचे उतरकर गौतम बोनट उठाकर इंजन पर झुक गया। शिल्पा, तुम कार स्टार्ट करो, मैं इंजन देख रहा हूँ। काफ़ी कोशिश के बाद भी कार स्टार्ट नहीं हुई। कार तो स्टार्ट नहीं हुई शिल्पा, लगता है ये काली अमावस की रात हमें इस घने जंगल में गुजारनी पड़ेगी। नहीं, मैं यहाँ नहीं रह सकती, आसपास कोई घर तो अवश्य होगा। जंगल में घर? अरे यहाँ तो जंगली जानवर ही हो सकते हैं और जानवर घर बनाकर नहीं रह सकते। ओ गौतम, तुम्हें मजाक सूझ रहा है और मेरा भय से जान निकली जा रही है। इस घने जंगल में पता नहीं क्या क्या होगा। अरे होगा क्या, कुछ शेर चीते होंगे, कुछ भेड़िए, भूत प्रेत तो होंगे नहीं। गौतम प्लीज़, भूत प्रेतों की बातें मत करो। मैंने कई लोगों से सुना है घने जंगल में सब कुछ हो सकता है। ओह। गौतम ने कार का दरवाज़ा खोला। अच्छा बाबा, अब कुछ नहीं कहूँगा। तुम्हें डर लग रहा है तो थोड़ी कॉफ़ी पी लो, तब तक शायद पीछे से कोई ट्रक आ जाए। शिल्पा ने थर्मस खोलकर देखा तो चौंक पड़ी। अरे इसमें तो एक बूंद भी कॉफ़ी नहीं है। कॉफ़ी नहीं है? लेकिन पिछले कस्बे में तो मैंने कॉफ़ी ली थी, फिर कहाँ गई? गौतम, ये सब क्या हो रहा है? कहीं आज की रात हम किसी मुसीबत में तो नहीं? शिल्पा, तुम तो बहुत भावुक हो, छोटी सी बात को बहुत गहराई तक सोच जाती हो। ऐसा कुछ नहीं होगा। कुछ देर तक दोनों चुपचाप बैठे रहे। गौतम ने हेडलाइट बंद करके लाइट डिपर कर दी। शिल्पा, तुम कुछ देर कार में बैठो, मैं आसपास घूम कर आता हूँ। आसपास कोई बस्ती हो सकती है। नहीं, मैं अकेले नहीं रह सकती और तुम्हें भी अकेले नहीं जाने दूंगी। अच्छा तो हम दोनों चलते हैं, यदि आसपास कोई अच्छी जगह ना मिली तो वापस लौट आएंगे। दोनों टॉर्च की रोशनी में सड़क पर चल पड़े। जंगल में शिकार के लिए आने वाले कॉटेज भी बना लेते हैं, शायद आसपास कोई कॉटेज मिल जाए। काफ़ी दूर तक दोनों चलते रहे, तभी कुछ देखकर शिल्पा जोर से बोली, गौतम गौतम वो देखो, उधर हल्की सी रोशनी दिखाई दे रही है, वहाँ अवश्य कोई होगा। फिर दोनों सड़क से हटकर रोशनी की दिशा में चल पड़े। लेकिन मुझे वो रोशनी काफ़ी दूर लग रही है। जंगल में पेड़ कटने काटने वाले रात को ऐसी रोशनी करके रखते हैं, शायद वहाँ कोई कॉटेज ही मिल जाए। काफ़ी देर तक चलकर दोनों रोशनी के पास पहुँचे। शिल्पा, वहाँ तो कोई पुरानी हवेली दिखाई दे रही है। चलो, रात भर ठहरने का इंतज़ाम हो जाएगा। मुझे तो अंधेरे में वह हवेली देखकर डर सा लग रहा है। ओ शिल्पा, हर बात में डर ढूंढ लेना तुम्हारा स्वभाव बन गया। अब चुपचाप चलो। <clears throat> कुछ ही देर में दोनों हवेली के बड़े दरवाजे के पास खड़े थे। भीतर से लालटेन की रोशनी आ रही थी। हवेली में कोई है? बाहर आओ, कोई है? भीतर से धीरे धीरे चलता हुआ एक बूढ़ा आदमी बाहर आया। बाबा, हम यहाँ रात भर ठहरना चाहते हैं। भीतर तुम्हारा मालिक हो तो उन्हें खबर कर दो। आपकी कार ख़राब हो गई है, इसलिए रुकना चाहते हैं आप? हाँ, लेकिन तुम्हें कैसे मालूम कि हमारी कार इस हवेली में जो आता है उसकी कार ही ख़राब होती है। दूसरा भला इतनी रात को इस सुनसान हवेली में क्यों आएगा? आइए मेरे पीछे पीछे चलते आइए, मुझे भी नींद आ रही है। दोनों चुपचाप उस बूढ़े के साथ चलने लगे। लालटेन की धुंधली रोशनी में चलते हुए काफ़ी लंबा गलियारा पार किया। बाबा, तुम्हारे मालिक हवेली में कैसे रहते हैं? अकेले हैं या उनके बीवी बच्चे भी हैं? तुम खुद चलकर देख लेना। गौतम, मुझे तो ये बूढ़ा कुछ रहस्यमय लग रहा है। कहीं हम किसी मुसीबत में तो नहीं फंस गए? ओ, तुम तो बेकार में हर किसी पर संदेह करने लगती हो। रात भर की तो बात है। तभी आगे बढ़ते हुए बूढ़े के पाँव लड़खड़ाए। आ, आ! बूढ़ा आगे की ओर झुका और गौतम, उसे देखो, वह लड़खड़ा कर नीचे गिरा है। छपाक नहीं! आगे बढ़कर टॉर्च की रोशनी में देखते ही गौतम कांप कर रह गया। नहीं! शिल्पा, ये कैसे हो सकता है? बूढ़ा वर्षों से इस हवेली में रह रहा होगा, फिर क्या उसे पता नहीं था कि आगे क्या है? बूढ़े की आवाज़ भी नहीं सुनाई दे रही है गौतम, यहाँ से अभी निकल चलो, मुझे एक पल भी यहाँ नहीं रहना। बूढ़े ने अभी कहा था उसे नींद आ रही है, कहीं वह नींद के झोंके में तो नहीं गिर पड़ा? लेकिन उसकी चीख पुकार की आवाज़ तो आनी चाहिए थी। हो सकता है तालाब में, यानी पानी बहुत गहरा हो और वह नीचे तक डूब गया हो। मैं उसकी लाश देखता हूँ। लाश तो तैर रही होगी। लाश नहीं, मैं तुम्हें नहीं देखने दूंगी, वापस लौट चलो गौतम प्लीज़। लेकिन गौतम जिद करके टॉर्च की रोशनी में लाश देखने लगा। शिल्पा, देखो लाश पानी पर तैर रही है। दोनों वहां से लौट रहे थे कि एक बड़े कमरे के सामने पहुंचते ही दरवाज़ा चरमरा कर खुलता चला गया। गौतम ने टॉर्च की रोशनी में देखा। शिल्पा, भीतर तो काफ़ी सजावट दिखाई दे रही है, भीतर चलकर देखते हैं। नहीं नहीं, मैं यहाँ नहीं रहना चाहती, अपनी कार में रात गुजार लेंगे, यहाँ से चलो। शिल्पा के रोकते रोकते भी गौतम भीतर चला गया। अरे, ऐसा लगता है जैसे किसी आलीशान होटल में पहुँच गए हम। शिल्पा, यहाँ तो लैंप और माचिस भी रखी है, तुम टॉर्च पकड़ो और लैंप जला देता हूँ। लैंप की रोशनी में खूंटी पर टंगे एक ओवरकोट को देखकर शिल्पा चौंक पड़ी। गौतम देखो इस ओवरकोट को, ऐसा लगता है किसी ने कुछ देर पहले ही यहाँ टांगा है।
हो सकता है इस हवेली के मालिक किसी दूसरे कमरे में सो रहे हों। मैं दूसरे कमरे में जाकर देखता हूँ, तुम यहीं बैठो। लेकिन जल्दी लौटना, मैं अधिक देर अकेली नहीं बैठ सकती। गौतम टॉर्च लेकर बाहर निकल गया। गौतम को बाहर गए हुए कुछ ही देर हुई थी कि ये ये ओवरकोट क्यों हिल रहा है? ऐसा लग रहा है कोई इसे पहन रहा है, लेकिन इसे पहनने वाला तो कहीं दिखाई नहीं दे रहा। पलक झपकते ही ओवरकोट चलता हुआ उसके पास आकर खड़ा हो गया। कौन हो तुम? तुम देखना ही चाहती हो, मैं इस हवेली का मालिक हूँ, देखो मुझे। अगले ही पल ओवरकोट वाले को देखते ही शिल्पा की चीख निकल गई। नहीं गौतम बचाओ! ओवरकोट पहने वह नरकंकाल शिल्पा की ओर बढ़ा। नहीं! आओ मेरे पास, आओ, मुझे बहुत प्यास लगी है। मेरी प्यास ताज़ा खून पीकर ही बुझती है, आओ। नहीं, मुझे छोड़ दो, मुझे जाने दो, नहीं नहीं। दीवार से टकराकर रुक गई शिल्पा। ओ बचाओ गौतम! बूढ़े ने झपट कर उसे अपने पंजों में दबोच लिया और फिर बूढ़े के दांत शिल्पा की गर्दन में घुस गए। चपट चपट चपट। उधर शिल्पा की चीख सुनकर गौतम चौंक पड़ा। ओह, शिल्पा की चीख, उसे अचानक क्या हो गया? और गौतम उल्टे पांव तेजी से दौड़ पड़ा, लेकिन उस कमरे का दृश्य उसे कपा देने के लिए काफ़ी था। खून, खून के छींटे, शिल्पा की टूटी हुई चूड़ियाँ, इसका मतलब उसने अपराधी से बचने के लिए संघर्ष किया था। अपराधी दरवाजे से बाहर भी नहीं निकला। यदि वह बाहर निकलता तो उस पर मेरी नज़र अवश्य पड़ती। फिर फिर कहाँ गया वो? तभी उसकी नज़र ओवरकोट की ओर उठ गई। ओवरकोट गायब है। नहीं, ये नहीं हो सकता। इसका मतलब ओवरकोट का मालिक यहाँ आया था और वही शिल्पा को उठाकर ले गया। गौतम उस हवेली से बाहर की ओर भागा। तभी, रुक जाओ, भीतर मत जाओ, इस हवेली में भूत प्रेत है। उसने मेरी पत्नी की हत्या करके लाश भी गायब कर दी है। तो तुम कौन हो? मुझे पूरी बात बताओ, मैं तुम्हारी सहायता करूंगा। किसने तुम्हारी पत्नी पत्नी की हत्या की? उसने, उस काले ओवरकोट ने। और फिर गौतम ने संक्षिप्त में उसे सारी कहानी सुनाता सुना दी। मेरी बात पर विश्वास करो और यहाँ से भाग चलो, नहीं तो ओवरकोट तुम सबको मार डालेगा। दोस्त, मेरे पास रिवॉल्वर है, मेरे साथ अंदर चलो, डरो नहीं। इस गोली से भूत प्रेतों को भी डरना पड़ता है। तुम्हारी पत्नी इसी हवेली में होगी, मैं उसे तलाश करूँगा। गलियारे में चलते हुए युवक ने अपना परिचय दिया। मैं घनश्याम रंजन और मेरी पत्नी सुनीता और ये मेरी sister Monica. I am a journalist और मुझे रहस्य रोमांच की रिपोर्टिंग करना बहुत अच्छा लगता है। आप अभी कह रहे थे इस हवेली में कोई भूत प्रेत है। यदि ऐसा होगा तो मैं अपने अखबार के लिए थ्रिल लॉरेंस की स्टोरी तैयार कर लूँगी। गौतम उसे उसी कमरे में ले गया। हम इस कमरे में ठहरे थे। ये लैम्प मैंने ही जलाया था और वहाँ ओवरकोट। तुम तो कह रहे थे ओवरकोट गायब था। हाँ, यही सोच कर ही तो मैं हैरान हूँ कि ओवरकोट फिर यहाँ कैसे आ गया। मुझे तो लगता है कि आपने कोई थ्रिलर की फिल्म देखी है या कहानी पढ़ी है, उसी से आप इतना भयभीत हो गए कि इस ओवरकोट को भूत प्रेत समझ बैठे। अगर मैंने कोई सपना देखा या कहानी पढ़ी तो मेरी पत्नी कहाँ चली गई? भूत प्रेत की बात छोड़िए, आइए मेरे साथ चलिए, हम दोनों तुम्हारी पत्नी को ढूंढेंगे। घनश्याम और गौतम टॉर्च की रोशनी में बाहर निकल गए।
भाभी, फैंटास्टिक। घने जंगल में अचानक कार खराब हो जाने से मुझे बहुत गुस्सा आ रहा था, लेकिन इस हवेली में आकर तो मज़ा आ गया। मैं तो बहुत थक गई हूँ मोनिका, कुछ देर बिस्तर पर लेटकर आराम करूँगी। मोनिका भी सुनीता के पास आकर बैठ गई। कुछ देर बाद अनायास मोनिका की दृष्टि ओवरकोट की ओर उठ गई। ओवरकोट को हिलते हुए देख वह चौंक पड़ी। यह ओवरकोट अपने आप क्यों हिल रहा है? मोनिका के देखते ही देखते आश्चर्यजनक परिवर्तन हुआ। ओवरकोट चलता हुआ मोनिका के पास आकर खड़ा हो गया। कौन हो तुम? तुम मुझे देखना चाहती हो? देखो मैं इस हवेली का मालिक हूँ। अगले पल ओवरकोट पहने एक नरकंकाल दिखाई दिया तो मोनिका की चीख गूंज गई। नहीं! मोनिका की चीख ने सुनीता को भी भयभीत करके जगा दिया और ओवरकोट पर दृष्टि पड़ते ही चीखने से अपने को रोक ना सकी। नहीं! आओ मेरे पास, आओ। मुझे बहुत ज़ोर की प्यास लगी है। मेरी प्यास किसी इंसान के खून से ही बुझेगी। चीख ही पड़ी मोनिका। भाभी, मुझे बचाओ! आ! नरकंकाल ने झपट कर मोनिका को पकड़ लिया। भाभी, बचाओ! छोड़ दे कमीने, मोनिका को छोड़ दे, मैं तुझे मार डालूँगी। सुनीता के देखते ही देखते ओवरकोट वाला नरकंकाल बूढ़े के रूप में परिवर्तित हो गया। ओवरकोट वाले बूढ़े ने सुनीता को थप्पड़ मारा। चढ़ा! आ! चीखती हुई सुनीता दूर जा गिरी। बूढ़े ने मोनिका को कंधे पर डाला। बचाओ! उसके दीवार के पास पहुँचते दीवार अपनी जगह से हट गई और ओवरकोट वाला उस अंधेरे में गायब हो गया। नहीं, बचाओ! सुनीता बाहर की ओर भागी, लेकिन अधिक दूर तक नहीं दौड़ सकी। धड़ाक! आ! गिरने के साथ ही वह बेहोश होती चली गई। उधर चीख सुनकर घनश्याम और गौतम दौड़े। लगता है फिर कोई हादसा हुआ है। बरामदे में सुनीता को देखकर उनके हृदय आशंका से धड़क उठे। सुनीता, सुनीता, क्या हुआ तुम्हें? अरे ये तो बेहोश है। मोनिका, मोनिका कहाँ है? गौतम, तुम सुनीता के पास ठहरो, मैं मोनिका को देखता हूँ। घनश्याम दौड़कर कमरे की ओर गया। कमरे में मोनिका को कुछ पता नहीं था। मोनिका, कहाँ हो तुम? मोनिका का पता कैसे बताती दीवार है। तभी उसकी निगाह उस खूंटी की ओर उठ गई जिस पर ओवरकोट लटका था। ओवरकोट अपनी जगह नहीं है। कहाँ गया ओवरकोट? कौन ले गया उसे? घनश्याम दौड़ता हुआ फिर गौतम के पास पहुंचा। गौतम, मोनिका वहाँ नहीं है और वह ओवरकोट भी वहाँ से गायब है। ओह, मैंने तुमसे पहले ही कहा था, ज़रूर इस ओवरकोट में ही कोई रहस्य छिपा है। समझ में नहीं आता मोनिका को कहाँ तलाश करें। सुनीता को पहले होश में लाना आवश्यक है। घटना की वास्तविकता सुनीता ही बता सकेगी। मुंह पर पानी के छींटे मारने से जल्दी सुनीता होश में आ गई। मोनिका को वो ओवरकोट वाला बूढ़ा उठाकर ले गया। वो बूढ़ा नहीं, कोई भूत प्रेत है। कहाँ ले गया वो मोनिका को? और फिर कमरे में पहुंचकर सुनीता ने बताया, ओवरकोट वाला बूढ़ा मोनिका को इस दीवार के पीछे ले गया। यह दीवार अपनी जगह से हट गई थी घनश्याम। ओह, अब हम क्या करें? इस दीवार को कैसे हटाएं?
तीनों कमरे से बाहर निकले। तड़ाक! Overcoat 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 overcoat. Ghanshyam, लगता है किसी ने अभी अभी इसको यहाँ लटकाया है। लेकिन कोई भी हो, अब वो मेरे हाथों से नहीं बचेगा। मैं सारी गोलियाँ उसके शरीर में उतार दूँगा। थाए थाए! घनश्याम ने हिलते हुए ओवरकोट पर दो गोलियाँ चलाई। तभी चीख उठा गौतम। घनश्याम, ओवरकोट से खून टपक रहा है। ये कैसे हो सकता है? मैं कहती हूँ ये ओवरकोट नहीं, कोई भूत प्रेत है। भाग चलो यहाँ से घनश्याम। नहीं, यदि भूत प्रेत होता तो इसमें से खून कैसे टपकता? मैं इस रहस्य को जानकर ही रहूँगा। कहीं इस ओवरकोट पर किसी आत्मा का प्रकोप तो नहीं है? तभी एक रहस्य उस ओवरकोट के साथ खूंटी से नीचे उतरा। घनश्याम, भाग चलो। देखो, उसे कोई पहन रहा है। फिर ओवरकोट उनकी ओर चला। घनश्याम, ये हमारी ओर आ रहा है। गोली चलाओ घनश्याम, चलाओ गोली। घनश्याम ने ट्रिगर दबाने की कोशिश की, लेकिन तुम गोली क्यों नहीं चला रहे घनश्याम? क्या हो गया तुम्हें? ट्रिगर जाम हो गया गौतम। नहीं! रुक जाओ, कौन हो तुम? ओवरकोट नहीं रुका और उसने सुनीता को पकड़ लिया। छोड़ दो इसे, छोड़ दो। घनश्याम, मारो इसे। अगला पल विचित्र आश्चर्य से भरा था उन सबके लिए। गौतम, घनश्याम को बचाओ, ओवरकोट उसे मार डालेगा। धड़ाक! ऊपर उठता ओवरकोट छत से टकराया। घनश्याम तेज़ी से पंखे की तरह घूमने लगा। बचाओ! घनश्याम तेज़ी से नीचे गिरा। आ था नहीं! नीचे गिरते ही घनश्याम की चीख उठी, गूंज उठी। शायद यही उसकी अंतिम चीख थी। नहीं नहीं, तुम मुझे छोड़कर नहीं जा सकते घनश्याम। तभी घनश्याम का जिस्म फूट पड़ा और खून बह निकला। सुनीता, होश में आओ। इस हवेली में रुकना खतरे से खाली नहीं, यहाँ से बाहर निकल चलो। लेकिन उनके भाग निकलने से पहले ओवरकोट कमरे के दरवाजे पर प्रकट हुआ। ओह, नहीं नहीं, गौतम। ओवरकोट ने सुनीता को पकड़ने की कोशिश की तो गौतम उससे उलझ गया। अब चाहे मेरी जान भी चली जाए, लेकिन मैं तुझे ज़िंदा नहीं छोड़ूँगा, मार डालूँगा तुझे। ओवरकोट का एक हाथ तेज़ी से घूमा और धाड़, आ! गौतम तेज़ी से दीवार से टकराया। ओवरकोट फिर सुनीता की ओर बढ़ा। ओवरकोट ने फिर सुनीता को पकड़ लिया। आ! गौतम तेज़ी से उछला और ओवरकोट का कॉलर पकड़कर झूल गया। बचाओ गौतम! हत्यारे, मैं तुझे नहीं छोड़ूँगा। ओवरकोट कुछ ही पलों के लिए सचमुच रुक गया। ओवरकोट का चेहरा नरकंकाल में परिवर्तित होने लगा। ओवरकोट गौतम की ओर पलट गया। नहीं। गौतम की निगाह पास पड़े रिवॉल्वर पर पड़ी। रिवॉल्वर? पलक झपकते ही गौतम ने रिवॉल्वर उठा लिया और ट्रिगर दबाता चला गया। थाए थाए! नंग नरकंकाल में फिर परिवर्तन हुआ। आगे बढ़कर ओवरकोट ने गौतम को उठा लिया। नहीं! और तेज़ी से दीवार पर दे मारा। थाड़ नहीं, आ! गौतम अपने होश खोता चला गया। ओवरकोट के सामने अब कोई अवरोध नहीं था। नहीं, बचाओ! उसने सुनीता को कंधे पर उठाया। पता नहीं कितनी देर तक गौतम बेहोश पड़ा रहा। जब उसे होश आया तो दीवार घड़ी में तीन बज रहे थे। टन टन टन। ओह, तीन बज गए। ओवरकोट सुनीता को भी ले गया।
फिर गौतम एक पल भी वहाँ नहीं रुका। तेज़ी से दौड़ता गौतम हवेली के बाहर पहुँचा, तभी वहाँ एक कार आकर रुकी। सुनिए सुनिए, भाग जाइए यहाँ से, यहाँ मत रुकिए, इस हवेली में मौत छुपी है। कैसी मौत? तुम कौन हो? क्या तुम इस हवेली में रहते हो? नहीं, मैं भी तुम्हारी तरह परदेसी हूँ। रात गुजारने के लिए इस हवेली में ठहर गया था। मेरी पत्नी मेरे साथ थी। उसने उसने मेरी पत्नी को मार डाला। किसने मार डाला तुम्हारी पत्नी को? चलो मेरे साथ। नहीं, मैं आपके साथ हाथ जोड़ता हूँ, भाग जाइए यहाँ से। वह अभी आता ही होगा। वो वो आ गया तो हम में से किसी को भी जीवित नहीं छोड़ेगा। प्लीज़ भाग चलिए यहाँ से। तुम्हारी पत्नी का हत्यारा क्या इस हवेली में मौजूद है? कौन है वो? हाँ, वो भीतर हवेली में, वो किसी भी पल बाहर आ सकता है। खून का प्यासा है वो ओवरकोट। ओवरकोट? कोई ओवरकोट भी कभी हत्या कर सकता है? <laughs> हंसिए, हंसो मत साहब। उस ओवरकोट को देखोगे तो फिर कभी नहीं हंस पाओगे। वो तुम्हारी आंखों के सामने तुम्हारी खूबसूरत पत्नी की हत्या कर देगा और तुम कुछ नहीं कर सकोगे। मेरी बात मानो, अपनी जान बचाना चाहते हो तो भाग चलो यहाँ से, वरना वो वो साहब वो आ रहा है ओवरकोट। बुरी तरह चौंक कर सबने हवेली के दरवाजे की ओर देखा। ये ओवरकोट नहीं साहब, साक्षात मौत है, मौत। मैं फिर कहता हूँ साहब, भाग चलो। ओवरकोट अभी तक दरवाजे पर स्थिर था। तुम डरो नहीं, मैं पुलिस इंस्पेक्टर हूँ। अगर ये ओवरकोट वाला खूनी हत्यारा है तो मैं इसे जेल भेज कर रहूँगा। नहीं, रुक जाइए साहब, मौत के पास नहीं जाइए। तुम्हारी गोलियां भी उसे नहीं मार सकती। मैडम, अपने पति को रोक लो। रणधीर, रुको। धीरे धीरे चलता हुआ ओवरकोट इंस्पेक्टर के पास आकर खड़ा हो गया। कौन हो तुम? इस हवेली का चौकीदार हूँ साहब। क्या आपको हवेली में ठहरना है? रणधीर की पत्नी सुरभि और गौतम भी उसके पास पहुंच गए थे। अरे, तुम इस बूढ़े को हत्यारा कह रहे थे? ये तो चौकीदार है, और फिर इतना बूढ़ा और कमज़ोर है कि ठीक से चल भी नहीं सकता। यह बूढ़ा और कमज़ोर नहीं है साहब, यह खूनी और हत्यारा है। मेरी बात मान लो और भाग चलो यहाँ से। यह खूनी हवेली है साहब। खूनी हवेली? वाह, फिर तो बहुत रोमांच मिलेगा यहाँ ठहरने में। क्यों सुरभि? तुम हमारे साथ अंदर चलो, मेरे रहते तुम्हें किसी से डरने की कोई ज़रूरत नहीं। आओ चलो। शायद मोनिका का कुछ पता चल जाए, मुझे इनके साथ चलना चाहिए। गौतम ने रणधीर को ओवरकोट वाला कमरा दिखाया। ये वही कमरा है रणधीर, देखो, इसी ओवरकोट ने मेरी पत्नी के पत्नी को गायब किया और सुनीता और उसके पति घनश्याम की हत्या की है मेरी आंखों के सामने। लेकिन कोई ओवरकोट ये सब कैसे कर सकता है सुरभि? मुझे तो एकदम थ्रिल हॉरर सस्पेंस की स्टोरी लग रही है रणधीर। ये स्टोरी नहीं है सुरभि, ये सच है, आंखों देखा सच। और बूढ़ा चौकीदार नहीं है, इस हवेली में भटकती हुई कोई आत्मा है जो यहाँ ठहरने वालों का खून पी जाती है। रिलैक्स मिस्टर गौतम, रिलैक्स। शायद तुम सच कह रहे हो, सब पता कर लूँगा मैं। सुरभि, थर्मस में से कॉफ़ी निकालो, हम तीनों कॉफ़ी पियेंगे। कॉफ़ी? लेकिन इस थर्मस में कॉफ़ी होगी ही नहीं।
सुरभि ने जल्दी से थर्मस को थर्मस खोल कर देखा। अरे, इसमें तो एक बूंद भी कॉफ़ी नहीं है। ये कैसे हुआ सुरभि? पिछले कस्बे में तो कॉफ़ी ली थी हमने। हमारी कॉफ़ी भी ऐसी ही गायब हुई थी रणधीर, और कार अचानक ख़राब हो गई थी। सुरभि भयभीत तो उठी। कहीं सचमुच इस हवेली में किसी आत्मा का प्रकोप तो नहीं है? लेकिन हमारी कार तो ख़राब नहीं हुई है। कोई बात नहीं, मैं बूढ़े चौकीदार से चाय का प्रबंध करने के लिए कहता हूँ। लेकिन अब वह बूढ़ा चौकीदार भी तुम्हें नहीं मिलेगा रणधीर, वह भी गायब हो चुका होगा। यह कैसे हो सकता? मैं अभी बाहर जाकर उसे देखता हूँ। तभी सुरभि ने आवाज़, सुरभि की आवाज़ ने सबको चौंका दिया। रणधीर देखो, वह ओवरकोट कैसे हिल रहा है। अरे हाँ, लेकिन यहाँ तो हवा भी इतनी तेज़ नहीं चल रही। रणधीर भी ओवरकोट को हिलते देख हैरान था। रणधीर, यही ओवरकोट उस बूढ़े चौकीदार ने पहन रखा था, तो फिर ये यहाँ कमरे में कैसे आ गया? रणधीर, हो ना हो हम किसी भूता हवेली में आ गए। तभी ओवरकोट खूंटी से उतरा। कोई दिखाई नहीं देता, फिर ओवरकोट को किसने उतारा? रणधीर, यहाँ से भाग चलो, भाग चलो रणधीर। ओवरकोट उन सबकी ओर बढ़ने लगा। थाए थाए, रणधीर ने गोलियों की बौछार कर दी। ओवरकोट से खून टपकने लगा था, लेकिन ओवरकोट रुका नहीं। और तभी रणधीर, भागो सुरभि। तीनों तेजी से दरवाजे की ओर बढ़े, लेकिन तभी ओह, दरवाज़ा अपने आप बंद हो गया। अब क्या होगा रणधीर? मैं दरवाज़ा तोड़ कर देखता हूँ। रणधीर ने पीछे हटकर दरवाजे को ठोकर मारी। कड़ाक! दोनों की ठोकरों ने दरवाज़ा तोड़ दिया। तीनों भागते हुए हवेली से बाहर पहुंचे। सुरभि, गौतम, जल्दी कार में बैठो। लेकिन अभी रणधीर कार स्टार्ट कर पाता है कि इस कार से, इसे कार से कुचल डालो रणधीर, मार डालो इस खूनी को। कार तेजी से दौड़ी, लेकिन उस बूढ़े से नहीं टकरा सकी। बूढ़े ने कार को उठाकर दूर फेंक दिया। बचाओ! धड़ा! बूढ़े ने सुरभि को उठाया और उसकी गर्दन पर दांत गड़ा दिए। छपक छपक। कुछ ही देर में सुरभि की चीखें भी दम तोड़ गई थी। हर रात उस हवेली में हत्याएं क्यों होती थी? कौन था वह बूढ़ा चौकीदार? ओवरकोट हत्याएं क्यों करता था? किसकी आत्मा छुपी थी उस ओवरकोट में? इन सब प्रश्नों का उत्तर जानने के लिए अवश्य पढ़ें खूनी ओवरकोट का रहस्य। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं और मिलते हैं इस कॉमिक के अगले भाग खूनी ओवरकोट का रहस्य में। तब तक के लिए धन्यवाद।